हुआ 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 है चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग आज एक नया टपिक संकु कौन जिसको पते हैं कौन उसका इंट्रोड़क्शन हो जाए है संकु बनता कैसे है अगर हमें एक संकुन त्रिभूस को ए ओ ले ले लें और उसको बड़ी भूजा यह छोटी भूजा किसी भी तर से हम यहां पर बड़ी भूजा करो जो लमबोत हो जाए हैं इसमें से किसी भी एक के परितर अगर कहीं घुमाएं हमने यहां पर AO के परता घुमाया है तो अगर घुमायें तो इस तरह से हमको एक आकृति मिल जाती है अगर घुमाते हैं तो हमको एक आकृति मिलती है और इस आकृति को हम संकृ कहते हैं अब इस संकृ में दो तरह कि हमको उचाई प्राप्ति है एक यह उचाई जिसको हम कहते हैं तिर्ची उचाई एल जिसको कहते हैं तिर्ची उचाई और यह होता है सिंप्ली उचाई वर्टिकल हाइट इसको बोते हैं उर्द्वादर उचाई जो की केंद्र से सिर्ष तक की जो दूरी होती है उसको और यह वाला जो भाग था इसको कहेंगे हम त्रिज्या यह आधार के त्रिज्या खालाएगी यहां पर हम तो क्या क्या मिल गया ओ भी मिल गया त्रिज्या आर यह जो है त्रिज्या बन गया और यह जो है यह यह र बन गया यह यह बन गया और यह वाला यह बन गया तो ओ ए बराबर याज जिसको कहेंगे हम उचाई और ये भी बराबर याज जिसको कहेंगे हम तिर्ची उचाई आए एक आकर्टी है एक माडल है हम देख लेखें यह इस तरह का जो आकर्टी है इसको हम संकु कहेंगे संकु में यह इसको कहेंगे हम तिर्ची उचाई यह वाला भाग जो होगा वो तिर्ची उचाई और इसकेài-स सीधिया नीचे तक जो उर्धुहाद जा जो सीध़ा लंबोस उचाई जो होकी उसको हम कहेंगे उचाई और यहां पड़ आधार की तृजिया हो जाएगी यह व्रित्ता विस्तका भाव म ना तो आधार की तृजिया हो जाएगे तो अब अगर कि हम यल की बात करें यह जो यल है तीसी हो चाहिए यल निकले का कैशे थी कि यह कार्ण है समकोर्ति पूद में यह कार्ण है तो एल स्क्वाइर बड़ाबर हो जाएगा एच स्क्वाइर प्लस आर स्क्वाइर एल स्क्वाइर बड़ाबर ह स्क्वाइर प्लस आर स्क्वाइर या एल बड़ाबर ह स्क्वाइर प्लस आर स्क्वाइर लेकिन ततिर्षी के लिए उसका नाम लेना जरूरी है जब तक हम तिर्ची सब्द नहीं कहेंगे तिर्ची उचाई नहीं कहेंगे तब तक हम समझे कि इसके बारे में बात नहीं कर रहा है अगर हम सिर्फ उचाई कह रहा है इसका मतलब कि हम सिर्फ ह की बात कर रहा है ठीक है तो अगर कहीं संकु की उर्दौह दर उचाई या उचाई और उसके आधार की त्रिज्या दिया है तो हम तर चीचल ग्यात हो गया तो फार्मुला निकालेंगे पहला होगा संकू की संकू का वक्रप्रिष्ट यह सब देखिए फर्मूले एकदम प्रूप्ट है यह संकू का वक्रप्रिष्ट होता है पाई आर एल जहां पर आर आधार के तरिज़ा और यह तरिश्ची हो चाहिए पाई दूसरा है संकू का संपूर्प्रिष्ट क्या होगा वक्रप्रिष्ट यह वाला वाग संपूर्प्रिष्ट के लिए देखिए हम बताया है कि संपूर्प्रिष्ट हम उन सभी प्रिष्टों का छेतर पल निकालते हैं जो उमको दिखाई देता हैं यह वक्रप्रिष्ट पाई आर एल और यह वरित्ता कारभाग दिखाई जाए नीचे है उपर नहीं है जैसे बेलन में हुआ करता था ना पाई औरेस्क् प्लस यह पाई आर एल वक्क प्रिष्ट तो संगू का संपूर्प्रिष्ट क्या हो जाएगा वक्क्रिष्ट प्लस आधार का शेञटरफ़ के वक्क्क्रिष्ट हो जाएगा हमारा पाई आर एल प्लस आधार का शेटरफ़ कंट बृत्ता का रहे तो पाई आर स्कुए स्कुर। बिट का से तरफ़ पाई रसक्वार्ट तो पाई आर का मले लें ल प्लस यह हो जाएगा संकू का संपूर्ण प्रिस्ट और तीसरा है संकू का आयतन कि संकू का आयतन कि यह फ्रमूला होता है ए बड़ा तीन पाई रसक्वार एच होता है तो यह फार्मूले है इसमें खोकले की बात नहीं किया जाता है इसमें संकू छिनक की बात होती है यहां से जिसको अधार के समानतर इसको काड़ देते हैं तो ऊपर संकू निकल जाता है और नीचे जो बता है उसको संकु छिननक बोलते हैं कुन फ्रस्टम कौन फ्रस्टम तो हाला कि हम लोग के सलिबस में नहीं है तो हम उसकी चर्चा नहीं करेंगे हमारे पास हम लोग इसी तीन फार्मूले का यूज करेंगे और इसी फर हमारा सवाल लगेगा चलिए यह देखते हैं एक्सरसाइज तो एक्सरसाइज में हम उसको नहीं मिटा रहा है हो सकता है उसी पार्मूले को सब्सक्राइब एक्सरसाइज सब्सक्राइब तीन का कुश्चिन नूमबर वन एक लंबृति संकु का ब्यास 16 सेंटिमेटर और उचाई 15 सेंटिमेटर तो संकु की तीरिया कुचाई एल पूछ रहा है देखिए एक चीज यह आप लोग हैविट में डाला करें कि क्या क्या दिया हुआ है पहले इसको कोशन मार्क कर दिए क्या दिया है देखिए ब्यास बराबर 16 सेंटिमेटर ब्यास डी हो जाएगा यानि कि यहां से अगर हम आर निकालें आर बरापर हम को मिल जाएगा आठ सेंटिमेटर और उचाई हुचाई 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 एक बराबर फश्षु एगर और ल तिरस्फ युचाई यहां दिखेने तिर-स्फिवचाई कि बार-बार यह लिखने की जुरूरत नहीं है अब यह चुकि पहला कुश्चन है तिर्शी उचाई ल बराबर कुश्चन मार्ट है हमने यहां पर ब्यास को हम लोग डी से दिखाते हैं दी एच और एल और तिर्ज्या के लिए हम लोग आर सिंप्ली इनहीं सब का हम यूज करें गया यह सब बार-बार लिखने की जुरूरत नहीं है चुकि पहला कुश्चन है इसलिए हम लोग लिख दे रहे हैं कि क्या क्या है तो तो तिर्शी उचाई अल एल बराबर क्या था कि कितना हो जाएगा दो सो पच्चीश प्लस चौश्ट बराबर कि कि दो सो नवाज सी कि कितना हो जाएगा सत्र सेंटीमेट है यह एंसर हो जाएगा कि संकू का जो तिर्शी उचाई होगा सत्र सेंटीमेट हो जाएगा है ठीक है यह और आप दिया हुआ है कुछ करना नहीं है कि देखिए बेलन हो संकू हो इन सब में हमको बस आर और एच को खोलना होता है हाना कि संकू में बढ़ गया है वो तिर्शी उचाई लगोशा में हो तो उसमें भी आ अगर आप यह और पता है तो सारा formula आ हम तीच्छी उचाई बिगाल सकते हैं वरकिष्ट में निकाल सकते हैं आयतन भी निकाल सकते जाएय क्या तो ने फैले ग्लंद्री संकू की उधर की सिलिशा अर और देखें सिंबल लिखेंगे हैं त्रिज्या आर बराबर नौ सेंटिमीटर एक्ष बराबर 15 सेंटिमीटर तो संग्गु का आयतन देखें आयतन भी बराबर कुछ सिर्मार तो आयतन यहां पर पहले आयतन एक बार लिख दें जोगी पहली बारा है आयतन भी बराबर एक बटे तीन पाई आर स्क्वेर एक्ष यह पन्मुला होगे एक बटे तीन गुड़े 22 बटे साथ गुड़े नौ कावर गुड़े 15 पारट बसे गजमों पमुला ह्कों पेकि नौ 20 एक सो दस गूरे तो भाग देदें तो जाएगा सब्सक्राइब तो जाएगा सब्सक्राइब कर दो जिरू सब्सक्राइब चार साथ पज़र्पांएइस साथ पज़र्पांएतिस गातेश्थ अधे पर वर्फॉर्प दो एंध़कर आ थीर्प कर दो तो जो कि अधिंडे कि अ कि इतना वह चालने पड़ता कुछ नहीं करना था है है ठीक है है कि अज़िए कुस्चिन नमबर थ्री कुस्चिन नमबर थ्री में देखी क्या दिया है एक संक्वा कार डेरे की उर्धा हुचाई यच बार मिटर आधार की परिधी पुरा सरकंफरेंज 2 पाई आर 22 सेंटिमेटर तो डेरे कायत नमबर देखी अधार उचाई ह बराबर 12 सेंटिमेटर आधार की परिधी आधार की परिधी टू पाई आर बरावर केंद दिया है 22 सेंड 22 पसवरी ये मीटर में 22 मीटर तो आयतन भी बरावर कुछ समार ठीक तो दिखिए हमको आयतन निकालने के लिए ह और आर की जुर्वत पड़े गया उचाई और आधार की दिरिज़ा है उचाई दिया हुआ है आधार की दिरिज़ा निकालना है आधार की दिरिज़ा के लिए ये कर्डिशन दिया हुआ है इसके साहता से माधर के तरीजा निकाले, मिस दिया है टू पाई आर बराबर 22, तो दो गुड़े 22 बटे साथ गुड़े आर बराबर 22, गुड़े साथ बटे में 22, ये कट गया, आर बराबर हो गया, साथ बटे, दो सेंग्यमिटर, ठीक है, अब आयटन निकालने, भी बराबर, एक बटे 3, पाई, आर स्क्वाइर, एक बटे 3, गुड़े, साथ कामान, आर कमान, साथ बटे 2, गुड़े साथ बटे 2, एच कामान, बार, तीन चुक को बार है, आई ये कट जाएगा, इससे, और एक साथ कट जाएगा, इससे, बार गुड़े साथ, साथ बना चावदा, साथ बना चावदा, एक 15, सेंटिमिटर की, कि लुड़े साथ, बार, एक तीन चावदागा, तीन चावदा साथ, आएग बटे बना चावदागा, साथ, थावदा बना चावदागा, कुछिस्चे नमर फोर यदि एक संकू का ब्यास 14 सेंटीमीटर और तेरियक 16 सेंटीमीटर तो संकू का वक्रप्रिष्ट गयाती है यह तो फार्मूले पर देखिया है ब्यास डी बराबर 14 सेंटीमीटर इस इंप्लाइज आर बराबर 7 सेंटीमीटर और तिर्चियू चाहे ल बराबर 16 सेंटीमीटर बराबर 16 सेंटीमीटर तो बप्रिष्ट बराबर पाई आर यल यह जाएगा बाइस बटे साथ गुड़े आर साथ गुड़े यल 16 तो कर जाएगा तो सुरोदना बत्तिस और सुरोदना बत्तिस तिर्चियू पाइंटीमीटर स्क्वाइर यह जाएगा यह सब फार्मूले को हैं छोटे-छोटे सवाल हैं करते जाएं आगे जब बड़ा आए रहे तो फ्रासा डिटेल में देखा जाएगा कोस्ट नमर फाइब यदि संकू के उचाए 14 सेंटीमीटर तथा आधार की 33 सेंटीमीटर हो तो संकू का वक्क प्रिस्ट और संपूर्ण प्रिस्ट ग्याद कीजिए अब दिखी जब संपूर्ण प्रिस्ट की बात करें या संपूर्ण प्रिस्ट की बात करें तो उनकूंगी जूर्द पड़ेगी तो क्या क्या दिये हो देखें इसमें कुशन में पाइब पुचाए और आध्यर कितरी जी आएच्च 14 सेंटीमीटर आर तीन सेंटीमीटर तो क्या क्या पुच्छा है तो वक्क प्रिस्ट और संपूंप प्रिस्ट वक्क प्रिस्ट बड़ाबर कुश्य मार्क और यह दो चीज़ कुछ रहा है देखिए वक्क प्रिस्ट मीज़ पाई आर याल संपूंप प्रिस्ट पाई आर एल प्लस आर दोनों में हमको आर तो पता है लेकिन एल नहीं पता है तो एल हमको निकालना पड़ेगा और उसके लिए कि एच और दिया है तो आसानी से निकल जाएगा एल वरावर एच स्क्वाइर प्लस आर इस्क्वाइर च्वादा कावर्ड प्लस इत्थरी तीन का वर्ग एक सो चानवे प्लस इत्थरी नौब है यह तो इसमें आ गया कि यह दो सो पांच का वर्ग मौन हम चौदा दस्मालों कितना चौदा दस्मालों चौदा दस्मालों हम निकाल करते हैं तो चौदा दस्मालों तीन दो सेंटिमेटर अब हम निकाल लें वक्रप्रिस्ट पहला निकाल लें वक्रप्रिस्ट बराबर पाई आर अल पाई आल मिंस 22 बटेश साथ गुड़े आर तीन गुड़े एस का मान 14 दस्मालों तीन दो बाई तेश हाँच्ट कि अच्छे नमाले चातिर उठार एक निश्ट चुक चोविश्ट पर चीस शेकंचे दू आर्ट कि अग्यांना फंट प्रॉब्र पंड़र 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 शॉड़र प्रों तरह एक नोग इसमें शाथ का भाते इंद्ड़ किस हैं तीन सब्सक्राइब है जिए जी है जी जो दो दिया है है जी जो दो सागे कुछ बढ़े आ तो जाएगा तो यह हल करेंगे तो आ जाएगा एक सो पाइंटिस दसमलोग जीरू दो सेंटिमिटर स्पर है एक यह एंसर हो जाएगा दूसरा हम संपूर्ण प्रिष्ट निकल लें संपूर्ण प्रिष्ट बराबर पाई आर एल प्लस तो बाईस बटे साथ गुड़े तीन और एल खामान 14 दसमलोग तीन दो प्लस तीन छाँ छट बटे साथ गुड़े 17 दसमलो तीन दो तो 17 दसमलो तीन दो घुड़े 66 जड़े 17 उति खटाव से आपनेश साथ ब्याइश सक्ति आरीश स्यक्रीश और दश याच दस दो नो तेन जीग एक दो तो ऑन पिलेश शेच्वार्थ दें एक बाड़ चाट चो आरेश सच्श बेयालिस दो तेस तरिकित किष ए तो 163 बखर लो तीन हाँ इतना रहे था है यह था 11,50 बखर लो तीन सेंटीमेटर यह था है उस चीत्र की तो जुरुदे नहीं पूद रहे है यह था चली कुछान में 5 भी होगया कुस्चन नंबर 6 कुस्चन नंबर 6 में एक लंबरती संकू की उचाए उसके आधार के ब्यास की दुगनी है उसके दुगनी यह यह नि तू डी बराबर टू इंटू तू आर इस इंप्लाइज एस बराबर ओर आर इस इंप्लाइज आर बराबर यत्स बटे फोर इसके जुरूरत पड़ेगी इस लेम नहीं असर का और क्या दिया है संकू का आयतन चत्तिस पाई घंस इंटिमिटर तू चाहिए लगी आयतन बराबर चत्तिस पाई घंस इंटिमिटर तो एच बराबर कुश्चन माद करें आयतन बराबर होता क्या है आयतन बराबर एक बटे तीन पाई अर स्व एच आयतन कमाद दिया हुए चथीन सपाई और यहां है यहां हमाल निकालना है यह कंमाल तो आया को को हम अब फिर यहां पर जाएगा यहां तो पाई सथ पाई कर गिया तीन का इधर गुड़ा कर दें अवे रहने कि देज़े च्छतिस बराबर कि एक बटे तीन गुड़े एच स्क्वायर बटे 16 गुड़े एच एच क्यूव बटे 48 हो जाएगा पाई एच क्यूव बटे 48 यहां पर जाएगा तो च्छतिस बराबर कि एक एच क्यूव बटे 48 हो जाएच क्यूव बराबर इसका खनो वर अर यहां हो जाएगा यहां पर जाएच क्यूव बटे साथनीन करें एच क्यूव बिटे उसक्यूव बटे शोड़े सा जाएच क्यूव बटे पर जाएच कि 1726 है इसका घंद्मूर वर और कि एच की वरब इतना थे एच वरब बारा हो जाएगा क्योंकि यह की 1720 का घंद्मूर 12 सेंटिमिटर के एच का मार हो जाएगा 12 सेंटिमिटर चलिए question number 7 question number 7 में दिया हुआ है कि एक संकु की तरिज्या दथा उचाई 3 संबंदे 4 के अनपात में है यानि कि तरिज्या अगर उसको X वाले मान ले तो तरिज्या हो जाएगा 3X और उचाई हो जाएगा 4X तरिज्या 3X और उचाई 4X तो संकु का आएथन दिया हुए है 301.44 आएथन V ब्रबर 301.44 ये दिया हुए ए तो संकु की तरिज्या दथा तरिज्या उचाई है आर बराबर कुश्चर मार्क एल बराबर कुश्चर मार्क यह दिया हुआ है तो यहां आएतन वी बराबर होता है एक गुटे तीन पाई आर स्क्वार एच यह कितना है तीन सो एक दस्वरोग चार चार बराबर एक गुटे तीन गुडे 3.14 गुड़े R का मतलब कि 3X का बुल स्क्वार और ये 4X कितना हो जाएगा 1 गुटे 3 गुड़े 3 दस्मार बुल एक चार गुड़े 9X स्क्वार गुड़े 4X तो ये तो हो जाएगा चारते हैं 12 3 दस्मार बुल एक चार गुड़े X क्यूब बराबर क्या हो जाएगा देखिए 301 दस्मार चार बटे में 301 दस्मार एक चार गुड़े बार गुड़े इसको जब हम काटेंगे ना 301 दस्मार चार चार बटे में अब इसको अगर हम काटें तो आठ से आठ से आठ से अगर भाग देखिए एक तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो एक्स का मान निकल गया दो तो आर बराबर है थ्री एक्स कि टीन गुड़े धो बराबर चाहर सेंटिमेटर एकतों तो तो अपशा इई-आठ बराबर भी निकाल लोड़े क्योंकि तिरची हो जाएगा पुछा है तीरी यह कुछ रहा है एच बरबर है फोर एक्स मीज चार गुड़े दो बरबर और से ल बरबर है एच स्क्वेर प्लस और स्क्वेर है एच का मतलब आठ का वर आर का मतलब कितना हो जाएगा चार शाट प्लस चत्तिस सव दस सेंटिमेटर तिर्ची में चाई यहल बर आपर दस सेंटिमेटर